वेलकम दो एवर्वान मेरा प्रश्ण ये है कि जब हम निर्ने लेते हैं तो हमेशा एक सही निर्ने होता है और एक गलत निर्ने सही था या गलत ये बाद में ही पता चलता है मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरा निर्ने सही था या मैं सही निर्ने ले रहा हूँ या गलत लेकिन आप प्रश्ण क्यों कॉपी कर रहे हैं वो मेरे दिमाग में था तो मैंने लिख दिया नहीं नहीं मेरी परिक्षाओं में कभी इतनी रूची नहीं थी मुझे फर्क नहीं पड़ता था लेकिन मैंने देखा जब मैं कॉलेज में था बहुत से लोग अपनी आस्तीम में यहां वहां हर जगा लिख कर लाते थे और हर तरह की परचियां वगएरा लेकिन मैं सभी उत्तर कॉपी करते थे प्रश्ण आप तभी कॉपी करते हैं ने ने मैं आपकी बात नहीं कर रहा क्योंकि यह चीज हर जगा है क्योंकि आप अपने भीतर इतना संघर्ष पैदा कर लेते हैं हर छोटी चीज के बारे में कि आप सोचते हैं कि आप हमीशा कुछ गलत कर देंगे कुछ गलत हो जाएगा ठीक है खुशी खुशी कुछ गलत कीजिए यह ठीक है कोई नहीं जानता कि वे सही काम कर रहे हैं या गलत क्या वे जानते हैं 100% नहीं तो खुद को जादा परिशान मन कीजिए कि क्या यह सही है क्या यह गलत है बस जब आप कुछ करें तो ये देखिए क्या इससे मुझे और मेरे आसपास के लोगों को खुशाली मिलेगी आपके लिए बस यही महत्वपूर्ण होना चाहिए जो लोग सोचते हैं वे हमेशा सही हैं वे भयानक लोग हैं ऐसा करने से तानाशा पैदा होते हैं मैं हमेशा सही होता हूँ मैंने जीवन में सभी सही निरने लिए ये तानाशा है ये इनसान नहीं है जो हर चीज सही करता है वो एक बदसूरत इनसान बन जाता है आपको सही चीज़ें करने की जरूरत नहीं है बस थोड़े ज़ादा इंसान बनिये, बस ये सुनिश्चित कीजिए कि जब आप कुछ करते हैं तो ये आपके और आसपास के सभी के लिए अच्छा है, क्या वो सही है या गलत, कौन तै करेगा, अगर ये सभी को खुशाली देता है तो ये सही है, है ना, कोई तै नहीं कर सक ताकि सही क्या है और गलत क्या है, क्योंकि हजारों सालों से लोग उन्हीं चीज़ों पर बहस करते रहें और कोई भी निशकर्ज तक नहीं पहुँचा है कि सही क्या है और गलत क्या है, और जिन लोगों को विश्वास है कि वे सही चीज़ें कर रहे हैं, उन्होंने हमेशा एक दूसरे के लिए सबसे भहंकर चीज़ें की हैं, हमेशा, तो सही और गलत देखने के बजाए, जो उस नैतिकता का परिणाम है, जिसमें आप विश्वास करते हैं, आप अपने भीतर मानवता को क्यों नहीं जगाते, आप एक जीवित मानवता क्यों नहीं बनते, मानवता क का मतलब बस ये है, हमने इसी के बारे में अभी बात की, पशुप्रकृति का मतलब है सीमाएं बनाना, इंसानी प्रकृति का मतलब है सीमाओं को फैलाना या हर किसी को अपनी सीमाओं में शामिल करना, क्योंकि यही स्वभाविक चाहत है, आप जहां भी हैं, आप उससे पुद्रती रूप से सम्मिलित करती है, पशू प्रकृती अलग करती है, वो सीमाय तै करना चाहती है, तो सही और गलत की सीमाओं में होने के बजाए, अगर कोई गलत भी हो, तो उसे खुद में शामिल करके हम जो सबसे अच्छा कर सकते हैं करें, क्योंकि जिस पल आप सोचत गलती कर रहा है, अगर सभी गलत हैं और सिर्फ आप ही सही हैं, तो ये पागलपन का संकेत है, ये सही होने का संकेत नहीन है, तो अपना समय सही निर्णे और गलत निर्णे में मत गमाईए, जब आप ठिक ठाक रूप से संतुलित और स्पष्ट हों और खुश हों ना कि किसी चीज से परेशान हों तब कोई निर्णैन लीजे और अपना जीवन उसमें लगाईए कुछ शांदार होगा शायद आप सही चीज न करें पर शायद आप एक महान चीज करें आप शायद एक शांदार काम करें इतना काफी है मैं कितनी दूर जाओंगा, क्या होगा ये बहुत सी चीजों पर निर्भर करता है आपकी बुद्धी, आपकी एक शमता और वो समय जिसमें आप जी रहे हैं आपको आज के समय को अंदेखा नहीं करना चाहिए इतिहास के अलग-अलग समय में अलग-अलग चीजें सफल होती हैं शायद हम उसके तालमेल में हो हम जो हैं शायद उसकी तारीफ आज होगी या शायद उसकी तारीफ कल होगी या शायद उसकी तारीफ हमारे जाने के बाद होगी लेकिन हमने जो भी अपने जीवन में किया वो हमने पूरी भागीदारी से किया क्योंकि जीवन भागीदारी में ही है जीवन सही होने में नहीं है आपकी भागीदारी में रुकावट नहीं आनी चाहिए जो भी आप करें ये देखिए कि इसमें सभी की खुशाली कैसे शामिल है अगर आप सब को खुद में शामिल करते हैं और भागीदारी दिखाते हैं तो ये ठीक है क्या मैं सही हूँ या गलत सही या गलत अपने जीवन के आँखरी दिन तक आप ये वाकिए तैय नहीं कर सकते कि सही क्या है और गलत क्या है क्योंकि हमेशा कुछ आने लोग होंगे जो कहेंगे ये गलत है है ना